Hello and welcome, मैं हूँ Neha Batham Social media के इस दौर में आपने और हमने सभी ने नाम सुना है TikTok का रोजाना हम लोग TikTok के वीडियोज देखते हैं, entertain होते हैं, नएने तरीके सोचते हैं कि कैसे TikTok पर अपना वीडियो अपलोड करें जो जाज़ जाज़ादा पसंद किया जा सके लेकिन TikTok ने अब एक बहुती अनूठी और अच्छी पहल किया है, उन्हें 100 करोड रुपए करोना के लिए जो लोग लड़ रहे हैं उनके लिए दोनेट करने का यानि की चाल्टी में देने का फैसला किया है, यह वो लोग हैं यानि की डॉक्टर्ज, नर्सेज जो लगातार संक्रमित मरीजों के संपर्ख में आते हैं इसे यह 100 करोड रुपए जो उन्हें टिक्टॉक की और से दान करने का फैसला किया है, उनके लिए हैजमेट सूट्स और साथी मास की विवस्था के लिए डोनेट किये गए हैं उसके लिए डोनेट करेंगे या फिर बनाएंगे और दो लाक मास भी तयार करेंगे मिनिस्ट्री ओफ टेक्स्टाइल के साथ मिलकर ऐसे में लगातार बातचीत जारी है दिली सरकार के साथ, माराज सरकार के साथ ताकि वो अपने डॉक्टर्स और नर्से को प्रोटेक्ट कर सकें जो रोजाना कई ऐसे मरीजों के संपर्क में आते हैं जो की करोना वाइरस से पीड़त हैं ऐसे में दॉक्टर्स और नर्स्स को प्रोटेक्ट करने की जरुवत है। ऐसे कई सारे करमचारी भी अस्पताल में मौजूद होते हैं जिनको इस वक्त सही medical equipment नहीं मिल पारा है, protective gear नहीं मिल पारा है ताकि वो अपनी सुरक्षा और बचाव कर सकें। ये वही doctors और nurses हैं जो रोजाना अपने घर भी वापस लोटते हैं, ये अभी isolation में नहीं रखे जाते हैं पुरी तरीके से, इसे में इन doctors के लिए ये जो corporate social responsibility यानि कि CSR के तहट TikTok ने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है और साथी कई ऐसे और भी corporates हैं जो लगातार इस शेत्र में आगे आ रहे हैं हाला कि ये हम नहीं कह सकते हैं कि इतना करना या फिर इतना दान देना काफी है हर कोई जो अपने अपने तरीके से पहल कर रहा है इस तरह के donation के लिए वो ये संभव कोशिश कर रहा है कि जाया-जादा मदद उन लोगों तक पहुँच सके जो लोग इस वक्त करोना जैसे संक्रमन से जूज रहें और 130 करोड की आबादी से आप समझ सकते हैं कि इस वक्त इस संक्रमन का किस हद तक multiply होना आने वाले वक्त में मुम्किन है, संभव है ऐसे में जरूरत है हम सब को अपने अपने तरीके से इस से लड़ने की हर एक व्यक्ती अपना योगदान दे सकता है ऐसे में टिक टॉक का ये योगदान काफी एहम है और सराहनिया है